Welcome to Study Go with ZEENAT. For more videos, subscribe the channel and for latest update, follow us on Telegram and Instagram. अगर आपको इस सब्जेक्ट की सारी वीडियोस चाहिए तो वो सारी वीडियो एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगी। उस प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार आप जरूर चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
डिक्री और ऑर्डर की एग्जीक्यूशन की सीरीज़ का आज का वीडियो पांचवा लेक्चर है और इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Section 50, Section 52 and Section 53 of CPC, जो कि Legal Representative के रिगार्डिंग है। लास्ट वीडियो में हमने ट्रांसफेरी के बारे में डिस्कस कर लिया था। अब तक हमने इस सीरीज में जितनी भी लेक्चर प्रोवाइड कर दी, अगर आपको सारे चाहिए तो उनकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, एक बार आप जरूर चेक कर लेना। और डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram channel, Telegram group और Instagram सभी की लिंक हमने डाली हुई है, आप उन सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब जैसे कि हमने आपको डिक्री और ऑर्डर की एग्जीक्यूशन की सीरीज का जो पहला लेक्चर प्रोवाइड किया था उसमें हमने आपको बताया था कि किस किस के अगेंस्ट क्या किया जा सकता है, डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई किया जा सकता है। तो पहला तो था आपका जजमेंट डेटर, जिसके अगेंस्ट क्या होता है, डिक्री पास की जाती है। दूसरा व्यक्ति था कि भाई अगर जजमेंट डेटर नहीं है तो उसका Legal Representative. तो इसी बात के रिगार्डिंग आपके ये सेक्शन बताते हैं, Section 50, 52 एंड 53। तो क्या बताते हैं ये हम आपको बताएंगे। फिर एंड में हम आपको बताएंगे कि इस पार्ट से मेंस में किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं और बन चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इन सेक्शन को डिस्कस करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि भाई Legal Representative कौन होता है। Legal Representative को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 के इलेवेंथ क्लोज में, और हमने जो हमारा CPC का सेकंड वीडियो लेक्चर था वहां पर हमने सेक्शन 2 में जितनी भी डेफिनेशंस दे रखी हैं वो सारी डिस्कस की थी, including the definition of Legal Representative. तो आप एक बार उसको देख लीजिएगा। अब हम डायरेक्ट बात करेंगे Section 50 की, और बस आपको यहाँ पर इतना पता होना चाहिए कि Legal Representative में आपके एग्जीक्यूटर, एडमिनिस्ट्रेटर, रेजिडुअरी लिगेटीज, कोपर्सनर्स वगैरह, लीगल एयर्स, ये सब इंक्लूड होते हैं। तो यहाँ पर Section 50 क्या कहता है? Section 50 ये कहता है कि भाई जो जजमेंट डेटर है, यानी कि जिसके अगेंस्ट डिक्री आई है, जिसके अगेंस्ट निष्पादन योग्य ऑर्डर आया है, यानी कि जजमेंट डेटर वो व्यक्ति होता है जिसको सेक्शन 2 के टेंथ क्लोज में डिफाइन किया गया है। और डिक्री होल्डर कौन होता है? डिक्री होल्डर होता है जिसके फेवर में डिक्री आई है, जिसके फेवर में निष्पादन योग्य ऑर्डर आया है। तो यहाँ पर डिक्री होल्डर को डिफाइन किया गया सेक्शन 2 के थर्ड क्लोज में। तो अब Section 50 का जो पहला सब सेक्शन है वो ये कहता है कि भाई अगर जजमेंट डेटर डिक्री को पूरी तरीके से सेटिस्फाई किए बिना, यहाँ पर डिक्री पास हो गई है जजमेंट डेटर के अगेंस्ट, ठीक है, तो जजमेंट डेटर जो है वो पूरी तरीके से डिक्री को सेटिस्फाई किए बिना ही क्या हो जाता है, मर जाता है। फॉर एग्जाम्पल हुआ क्या कि डिक्री के तहत जो अमाउंट ड्यू थी वो थी 50,000। अब जो जजमेंट डेटर था उसने 10,000 रुपये दे दिए थे डिक्री होल्डर को, लेकिन जो बाकी की बची हुई रकम है यानी कि 40,000 वो देना रह गया था। तो अब जो जजमेंट डेटर है वो इस अमाउंट को दिए बिना मर गया। तो हम इस चीज को ये कहेंगे कि भाई उसने डिक्री को पूरी तरीके से सेटिस्फाई नहीं किया और बिना सेटिस्फाई किए डिक्री को वो मर गया। तो अब जो डिक्री होल्डर है उसको तो नुकसान ही होगा ना, तो उसके नुकसान को बचाने के लिए यहाँ पर यह प्रोविजन किया गया है कि जो डिक्री होल्डर है वो क्या कर सकता है, डिसीज जजमेंट डेटर यानी कि मृतक निर्णीत ऋणी के Legal Representative के अगेंस्ट डिक्री या फिर जो भी ऑर्डर वगैरह है उसके एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई कर सकता है। किस कोर्ट में? उस कोर्ट में जिसने डिक्री पास किया था, जिसको डिफाइन किया गया है सेक्शन 37 ऑफ CPC में। तो अब अगर जो डिक्री होल्डर है वो डिसीज्ड जजमेंट डेटर के Legal Representative के अगेंस्ट क्या कर देता है, उस कोर्ट में जिसने क्या किया था, डिक्री पास किया था, डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई कर देता है। तो अब अगर डिक्री को Legal Representative के अगेंस्ट एग्जीक्यूट किया जा रहा है तो Legal Representative जो है वो जितनी की डिसीज जजमेंट डेटर की प्रॉपर्टी उसके हाथ में आई है उतनी ही प्रॉपर्टी तक के लिए क्या होगा, डिक्री की एग्जीक्यूशन के लिए लायबल होगा। कहने का मतलब ये है कि Legal Representative को अपनी जेब से नहीं देना होगा, बल्कि जो प्रॉपर्टी उसको जजमेंट डेटर की मिली है उसी से देना होगा। और डिसीज जजमेंट डेटर के Legal Representative की लायबिलिटी को असर्टेन करने के लिए जो आपकी एग्जीक्यूटिंग कोर्ट है डिक्री की, वो क्या कर सकती है, या तो सुओ मोटो या फिर डिक्री होल्डर के एप्लीकेशन किए जाने पर डिसीज जजमेंट डेटर के Legal Representative को कंपेल कर सकती है वो सब अकाउंट्स वगैरह प्रोड्यूस करने के लिए जो कि कोर्ट को सही लगता है, जिससे कि यह सर्टेन हो सके कि भाई Legal Representative को कितनी प्रॉपर्टी मिली है जजमेंट डेटर के मरने के बाद, क्योंकि भाई उतनी ही प्रॉपर्टी से क्या किया जाएगा, डिक्री को सेटिस्फाई किया जाएगा, डिक्री को एग्जीक्यूट किया जाएगा। तो यहाँ पर Section 50 से आपको पहली बात ये ध्यान रखनी है कि जो जजमेंट डेटर है अगर वो डिक्री को पूरी तरीके से सेटिस्फाई किए बिना ही अगर मर जाता है तो जो डिक्री होल्डर है वो क्या कर सकता है, डिसीज जजमेंट डेटर के Legal Representative के अगेंस्ट डिक्री को एग्जीक्यूट करवाने के लिए उस कोर्ट में जिसने डिक्री पास किया है अप्लाई कर सकता है। और अगर डिक्री होल्डर ने अप्लाई कर दिया है तो अब Legal Representative उतनी ही प्रॉपर्टी से डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए लायबल होगा जितनी की प्रॉपर्टी उसको जजमेंट डेटर के मरने के बाद मिली है, अपनी जेब से उसको नहीं देना होगा। कहने का मतलब है ये। तो इतनी बात आपने Section 50 से ध्यान रखनी है। तो अब अगर हम बात करें Section 52 की, क्योंकि ऐसा कहते हैं कि भाई Section 50, Section 52 एंड Section 53 एक साथ पढ़ना चाहिए, क्योंकि सभी में थोड़ा-थोड़ा एक जैसी कुछ बातें कही गई हैं जिससे इनको रिलेट करके पढ़ना अच्छा रहता है। तो यहाँ पर जैसा कि हमने Section 50 आपको पढ़ाया और वहाँ पर हमने जो सिचुएशन की बात की वो सिचुएशन ये थी कि भाई अगर जजमेंट डेटर डिक्री के एग्जीक्यूशन से पहले ही मर जाता है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि अगर जजमेंट डेटर डिक्री को पूरी तरीके से सेटिस्फाई किए बिना ही अगर मर जाता है तो तब डिक्री होल्डर डिक्री को कैसे एग्जीक्यूट करवाएगा, तब डिक्री होल्डर क्या करेगा, इस तरीके से आपका मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस सिचुएशन का जवाब आपका Section 50 देता था। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर Section 52 प्रोवाइड करता है इस सिचुएशन के रिगार्डिंग प्रोविजन की अगर क्या होता है, जो डिक्री है वो डायरेक्टली ही Legal Representative के अगेंस्ट क्या हो गई है, पास हो गई है। Section 50 के तहत तो भाई आपके जजमेंट डेटर के अगेंस्ट पास हुई थी, लेकिन वो जो जजमेंट डेटर था वो डिक्री को एग्जीक्यूट करने से पहले ही मर गया था, डिक्री को फुल्ली सेटिस्फाई करने से पहले ही मर गया था। तो तब इस सिचुएशन में हम कर रहे थे क्या कि Legal Representative के अगेंस्ट हम एग्जीक्यूशन पिटीशन फाइल कर रहे थे, जिससे कि भाई जितनी प्रॉपर्टी उसको मिली है डिसीज की, उस प्रॉपर्टी से हम डिक्री को क्या कर सके, एग्जीक्यूट करवा सके। बट यहाँ पर Section 52 के तहत सिचुएशन ही अलग है। यहाँ पर डायरेक्टली जो डिक्री पास हुई है वो हुई है जजमेंट डेटर के Legal Representative के अगेंस्ट। तो दोनों सेक्शन में ये डिफरेंस है। तो अब हम डायरेक्टली Section 52 में जो सबसेक्शन 1 दिया गया है उसके एप्लीकेशंस के लिए क्या-क्या कंडीशंस रिक्वायर हैं वो डिस्कस करेंगे, जिससे आपको सबसेक्शन 1 क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर पहली कंडीशन है कि भाई जो डिक्री है वो Legal Representative के अगेंस्ट, जो डिसीज पर्सन है ना उसके Legal Representative के अगेंस्ट, सूट की पार्टी के रूप में क्या होनी चाहिए, उसके अगेंस्ट पास होनी चाहिए। यानी कि जो Legal Representative है वही क्या है, सूट की पार्टी है, और इस रूप में उसके अगेंस्ट क्या हुई है, डिक्री पास हुई है, तभी आपका सबसेक्शन 1 Section 52 का अप्लाई होता है। और ये जो डिक्री है वो किस चीज़ के लिए होनी चाहिए, वो डिसीज की जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी से मनी की पेमेंट के लिए होनी चाहिए। कितने एक्सटेंट तक, उस एक्सटेंट तक जितना कि Legal Representative के हैंड में प्रॉपर्टी आई है। तो भाई ऐसे डिक्री को क्या किया जा सकता है, जो प्रॉपर्टी Legal Representative के हाथ में आई है डिसीज पर्सन की, उस प्रॉपर्टी को अटैच करके एंड सेल करके एग्जीक्यूट किया जा सकता है। तो इतनी सी बात आपकी सबसेक्शन 1 में कही गई है Section 52 के। अब यहाँ पर Section 52 का जो सबसेक्शन 2 है वो डिक्री होल्डर को एम्पावर करता है कि भाई वो पर्सनली Legal Representative के अगेंस्ट डिक्री को एग्जीक्यूट करा सकता है। यानी कि यहाँ पर डिसीज पर्सन की प्रॉपर्टी से नहीं बल्कि Legal Representative की जेब से क्या कर सकता है, डिक्री को एग्जीक्यूट करा सकता है। वो भी कब, जब वो उस प्रॉपर्टी का लेखा देने में क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। जब जो Legal Representative है वो उस प्रॉपर्टी का लेखा अकाउंट देने में फेल हो जाता है जो कि उसको डिसीज पर्सन से क्या हुई है, मिली है। तो भाई अगर आप अकाउंट देने में फेल हो गए हो तो भाई अपनी जेब से भरो अब। तो जैसा कि आपने जनरल रूल ये पढ़ा था कि जो डिसीज जजमेंट डेटर का Legal Representative होता है वो डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए उस एक्सटेंट तक ही लायबल होता है जितना कि प्रॉपर्टी उसको मिली है डिसीज जजमेंट डेटर की। बट कुछ परिस्थितियों में, पहली तो अभी हमने डिस्कस कर दी है, उसके अलावा और भी कुछ परिस्थितियां हैं जिसके तहत जो आपका Legal Representative है जजमेंट डेटर का, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी से क्या किया जा सकता है, डिक्री को एग्जीक्यूट किया जा सकता है। तो ऐसा तब किया जा सकता है अगर जो Legal Representative है वो क्या कर रहा है, डिसीज की जो प्रॉपर्टी है उससे पेमेंट देने से अवॉइड कर रहा है, नेग्लेक्ट कर रहा है, इवेड कर रहा है। तो अगर इनमें से कोई भी सिचुएशन एग्जिस्ट करती है तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जा सकता है, Legal Representative की पर्सनल प्रॉपर्टी से डिक्री को एग्जीक्यूट किया जा सकता है। इसके अलावा तब भी Legal Representative की पर्सनल प्रॉपर्टी से डिक्री को एग्जीक्यूट किया जा सकता है अगर जो Legal Representative है वो डिसीज जजमेंट डेटर की प्रॉपर्टी का क्या करता है, मिसयूटिलाइजेशन करता है, मिसयूज करता है, या फिर प्रॉपर्टी को वो बेच वेच देता है। तो ऐसी परिस्थितियों में क्या किया जा सकता है, Legal Representative की पर्सनल प्रॉपर्टी से डिक्री को कोर्ट एग्जीक्यूट कर सकती है। तो ये था आपका Section 52 ऑफ CPC. अब यहाँ पर जो Section 53 है CPC का, वो सिंपली आपका Section 50 एंड Section 52 के स्कोप को एक्सटेंड करता है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी तक, जो कि जो डिसेंडेंट होते हैं उनके हाथ में आती है।
अपने एंसेस्टर्स के डेट्स के लिए पेमेंट करने के लिए क्या होते हैं, लायबल होते हैं। तो इतना सा है आपका Section 53, इतना ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से आप लिंक कर सकते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ पायस ऑब्लिगेशन। तो यहाँ पर हमने Section 50, Section 52 एंड Section 53 ये डिस्कस कर लिया है। बस जितना मैंने पढ़ाया उतना ही आपने ध्यान रखना है। तो अब अगर हम एट द एंड बात करें इस पोर्शन से क्या-क्या आपका मेंस में पूछा जा चुका है, तो पहला आपका Legal Representative के ऊपर शॉर्ट नोट लिखने को आ चुका है मध्य प्रदेश जुडिशरी में। तो आप सेक्शन 2 का 11 क्लोज जो है अच्छे से पढ़ लेना, जो कि हमने आपको CPC के सेकंड लेक्चर की वीडियो में पढ़ाया था। दूसरा क्वेश्चन आपका ये आ रखा है कि नीचे कुछ कंडीशंस दी गई हैं और पूछा गया है कि इन कंडीशंस में डिक्री होल्डर क्या करेगा। पहली कंडीशन ये दी गई है कि भाई अगर जो जजमेंट डेटर है वो डिक्री को पूरी तरीके से सेटिस्फाई किए बिना क्या हो जाता है, मर जाता है, तो तब डिक्री होल्डर क्या करेगा। तो डिक्री होल्डर क्या करेगा, decree holder deceased judgment debtor के Legal Representative के अगेंस्ट Section 50 ऑफ CPC के तहत क्या करेगा, डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई कर सकेगा। तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया Section 50 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसी से ही रिलेटेड है, जिसका आंसर भी आपको Section 50 में ही मिलेगा। और ये सारे आपके क्वेश्चन पूछ रखे थे राजस्थान जुडिशरी में और उत्तर प्रदेश जुडिशरी में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये पूछा गया था कि भाई अगर जजमेंट डेटर डिक्री पास होने से पहले ही मर जाता है तो तब डिक्री होल्डर क्या कर सकता है। तो तब डिक्री होल्डर Section 52 के तहत अप्लाई कर सकता है किस चीज के लिए कि भाई जो डिक्री है वो डिक्री डिसीज जजमेंट डेटर के Legal Representative के अगेंस्ट क्या की जाए, पास की जाए। और जो Legal Representative होगा डिसीज का वो उस एक्सटेंट तक ही डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई होगा जितनी की उसको प्रॉपर्टी मिली है डिसीज से। बट अगर वो कुछ डिफॉल्ट वगैरह करता है, जैसा कि हमने Section 52 में डिस्कस ही किए थे, तो तब वो अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी से लायबल हो सकता है डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए। तो ये सब क्वेश्चन आपके मेंस में पूछे जा चुके हैं और पूछे जा सकते हैं आने वाले एग्जाम्स में। तो इस पोर्शन से इतना आपने अच्छे से पढ़ लेना है। प्री के लिए हर एक सेक्शन की आपने हेडिंग पढ़ लेनी है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Section 51 एंड Section 54, जिससे आपको पता चलेगा कि डिक्री के एग्जीक्यूशन के लिए क्या-क्या मोड्स होते हैं। साथ ही हम ऑर्डर नंबर 21 के कुछ रूल्स भी डिस्कस करेंगे।
अगर आपको जो भी हमने सब्जेक्ट पढ़ा दिए हैं यूट्यूब पर, उन सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स चाहिए अलग-अलग, तो वो आप खरीद सकते हैं। खरीदने से पहले आपने क्या करना होगा, ये हमारा चैनल है यूट्यूब पर, इसको विजिट करना होगा। जैसे ही आप इस चैनल को विजिट करेंगे, इसके बाद आप स्लाइड करके इधर जाना अबाउट वाले सेक्शन में। जब आप अबाउट वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी कि अभी फिलहाल कौन-कौन से सब्जेक्ट जो हमने पढ़ाए हैं उनके पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं। तो अभी आपके IPC एंड एविडेंस के पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं जिनको आप खरीद सकते हैं।
और खरीदने के लिए आपको मेल करना होगा हमारे ईमेल एड्रेस पर, जो कि हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। अभी हम CPC के नोट्स तैयार कर रहे हैं, जैसे ही वो तैयार हो जाएंगे तो यहाँ पर हम CPC को भी ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद हम CrPC के नोट्स अगर तैयार करते हैं और वो तैयार हो जाएंगे पूरे तो उनको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो इसलिए जब भी आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के जो हमने पढ़ाए हैं यूट्यूब पर नोट्स चाहिए होंगे तो पहले आप अबाउट सेक्शन में चेक कर लेना कि भाई वो सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल हैं या नहीं। अगर अवेलेबल हैं तो उस सब्जेक्ट के साथ आप हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल कर देना कि मैम हमें ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट के नोट्स खरीदने हैं। फिर उसके बाद हम आपको जो भी सब्जेक्ट में हमने कंटेंट शामिल किया है उसकी कंटेंट लिस्ट भेजेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि पेमेंट कैसे करना है। तो इस तरीके से आप हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल करके जो भी सब्जेक्ट हमने पढ़ाए हैं उनके पीडीएफ नोट्स खरीद सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर भी कर देना।